नमस्ते भाई, कैसे हैं आप सभी लोग? और आपके सामने प्रस्तुत हूं मैं अपने चैनल Maths Concept King पर, और इस छोटी सी प्यारी सी वीडियो में हम COMPOUND INTEREST में इक्वल अमाउंट वाला, समान मिश्रधन वाला जो फेमस टाइप आता है ना, बाप अपनी प्रॉपर्टी बांटता है, दोनों बेटों में समान अमाउंट उसको मिले, इस टाइप का सवाल जो वर्ल्ड फेमस क्वेश्चन है वो करेंगे मेरे प्यारे भाई। मैं आपको बेसिक भी बताऊंगा और ऐसे सवालों को करने का क्या शॉर्ट मेथड है वो भी हम इसमें जानेंगे। ये छोटी-छोटी वीडियोस बच्चों को बहुत ज्यादा हेल्प करती हैं नए कंसेप्ट सीखने में, रिवीजन करने में और एग्जाम्स का डर दूर करने में, ठीक है ना। मतलब आप केवल पढ़े पढ़े वीडियोस को देखते रहो तो भी मेरे दोस्तों आपको यहां पर रिवीजन का आपका प्रोसेस चलता रहेगा। इन सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए आप हमारा Telegram Channel जो है वो ज्वाइन कर लीजिए। Telegram Channel का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ है। जो भी अपडेट होते हैं वो सबसे पहले इसी Telegram Channel पे आते हैं। जैसे अभी एसएससी जीडी की आंसर की आई है तो जो है हमने उसकी सारी पीडीएफ डाउनलोड करवा के, मतलब सारी जो आंसर की है सारी की सारी तिरपन शिफ्ट की वो एक जगह कंपाइल करके सिंगल पीडीएफ डाल दी है, इंग्लिश में अलग और हिंदी में अलग। अब जो भी बच्चा अगले साल जीडी की तैयारी करेगा उनके लिए पीडीएफ बहुत बेनिफिशियल होंगी। तो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस का कंपाइलेशन, कंसेप्ट की वीडियोस, एग्जाम की नोटिफिकेशन, हमारे बैच की जानकारी वो इसी Telegram Channel पे मिलती है। maths by Gagan Pratap एक वेरीफाइड ब्लूटिक वाला Telegram Channel है, डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ा हुआ है, उसी Telegram Channel पे आप क्लिक करके जो है, अ, ज्वाइन करें। सभी बच्चे ज्वाइन जरूर कर लीजिए मेरे दोस्तों। ये एसएससी की फील्ड का सबसे बड़ा Telegram Channel है एग्जाम से रिलेटेड इंफॉर्मेशन का पूरे देश में, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं मेरे प्यारे बच्चों अब हम सवालों के साथ। पहला सवाल आएगा। अब सवाल से पहले हमको कंसेप्ट समझना पड़ेगा कि COMPOUND INTEREST काम कैसे करता है। देखिए मेरे प्यारे भाई, अगर प्रिंसिपल पी है, मूलधन पी है, ब्याज की दर आर परसेंट पर एनम है, आर परसेंट पर एनम है, तो आप मुझे बताओ अमाउंट क्या होता है? अमाउंट होता है मिश्रधन। आप मुझे बताओ एन साल के बाद अमाउंट कितना होगा, अमाउंट आफ्टर एन ईयर्स क्या होगा, जल्दी से बताओ। अगर आपने पी रुपए इन्वेस्ट किए आर परसेंट ब्याज की दर से COMPOUND INTEREST पर जो ईयरली कंपाउंड हो रहा है, तो एन साल के बाद अमाउंट क्या होगा मेरे दोस्तों? देखो बेटे, अगर ब्याज की दर आर परसेंट है तो इसका मतलब हर साल प्रिंसिपल आर परसेंट बढ़ जाएगा। हर चीज वन होती है मेरे दोस्तों, हर चीज वन होती है। किसी भी संख्या को आर परसेंट बढ़ाओगे तो वो खुद का वन प्लस आर परसेंट गुना हो जाएगी। एन साल बाद अमाउंट कितना होगा, तो एन साल बाद जो अमाउंट होगा वो वन प्लस आर परसेंटेज की पावर एन होगा। This is the concept. ये फॉर्मूला है, आप लोग बचपन से इसको याद भी करे होंगे, है ना? बोलो, कोई समस्या? कुछ लोग इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, है भाई, इसको ऐसे भी लिखते हैं कि आर परसेंट का मतलब क्या होता है? आर परसेंट का मतलब होता है आर बटे सौ, तो पी वन प्लस आर बटे सौ की पावर है ना, तो आर बटे सौ आर परसेंट ही होता है। ये बचपन में सभी ने रट, रट रखा है ना, पर बेसिक कंसेप्ट ये है। क्लियर है? मुझे लगता है ये बात तो हर कोई बच्चा जानता होगा। इसी पर बेस्ड मैं आपसे सवाल पूछता हूं। सवाल नंबर आपके सामने आएगा पहला, ये बताओ, बोला छियासठ हजार तीन सौ रुपए को ए और बी के बीच इस प्रकार बांटे कि ए को आठ साल बाद और बी को दस साल बाद प्राप्त होने वाली राशि बराबर हो, जबकि ब्याज वार्षिक रूप से चक्रवृद्धि होता है और ब्याज की दर दस परसेंट वार्षिक है। चलिए, तो पहले मैं इस टाइप के क्वेश्चन का क्या समझाऊँगा बेटे, आपको बेसिक समझाऊँगा, पहले बेसिक फिर डायरेक्ट शॉर्टकट तैयार करेंगे। ध्यान से सुनेगा मेरे प्यारे भाई सभी लोग। सवाल में कहा गया है कि छियासठ हजार तीन सौ रुपए को ए और बी के बीच इस प्रकार से बांटे कि ए को आठ साल बाद और बी को दस साल के बाद जो अमाउंट हो वो इक्वल अमाउंट मिले। तो इस टाइप का नाम है, इस टाइप का नाम ही है इक्वल अमाउंट, समान मिश्रधन वाले सवाल। ठीक है बच्चे, आप बोलोगे हाँ जी सर, ए को दस साल बाद और बी, ए को आठ साल बाद और बी को दस साल बाद सेम अमाउंट मिले, ब्याज की दर दस परसेंट। ध्यान सुनेगा, माना हमने ए को ए रुपए दिए हैं, माना हमने ए को ए रुपए दिए और हमने बी को बी रुपए दिए, हमने माना ए को ए रुपए दिए, बी को बी रुपए दिए, ए के खाते में ए रुपए डाले गए, बी को खाते में बी रुपए डाले गए। ब्याज की दर दस परसेंट पर एनम है, दस परसेंट कितना होता है, एक बटे दस। अगर ब्याज की दर एक बटे दस है तो मल्टीप्लाइंग फैक्टर कितना आएगा, ग्यारह बटे दस। अगर हर साल आपको दस परसेंट ब्याज मिलता है तो आपका पैसा दस परसेंट बढ़ जाता है। किसी भी संख्या को दस परसेंट बढ़ाओगे तो वो खुद का ग्यारह बटे दस गुना हो जाएगी। आप मुझे बताओ आठ साल बाद ए का अमाउंट कितना होगा, तो जो मल्टीप्लाइंग फैक्टर है इसकी पावर क्या हो जाएगा बेटे, आठ हो जाएगा। अगर हमने बी को बी रुपए दिए तो दस साल बाद अमाउंट क्या आएगा मेरे दोस्तों, जितनी, जितने साल बाद अमाउंट निकालें मल्टीप्लाइंग फैक्टर की भी उतनी ही पावर कर दीजिए ये। तो ए का आठ साल बाद और बी का मेरे दोस्तों ये दस साल बाद अमाउंट बराबर होना चाहिए, दिस शुड बी इक्वल. यही है, समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। तो बच्चों मैं यहाँ से ए और बी की वैल्यू का रेशियो निकाल सकता हूँ। अब ये उधर चला जाएगा, ये उधर चला जाएगा। आप जानते हैं कि यहाँ पावर आठ है, यहाँ पावर दस है। पावर दस को अगर पावर आठ से भाग देंगे तो कितना बचेगा, पावर दो बचेगा। तो ए बटे बी का जो रेशियो आ जाएगा वो ग्यारह बटे दस का स्क्वायर हो जाएगा। और मेरे को रेशियो पता चल गया तो मैं आगे कुछ भी कर सकता हूँ। ठीक है, ये हो गया पूरा डिटेल।
मेरे प्यारे भाई ध्यान से सुनेगा, ये ए से बी का रेशियो आ गया। आप आपको ना ये स्टेप लिखना, ये ना ये स्टेप लिखना, आप डायरेक्ट छलांग मार सकते हो ए बी के रेशियो पर। ध्यान से समझने की कोशिश करेगा। जब भी ऐसा सवाल आए जहां अमाउंट बराबर हो, ब्याज की दर कितनी है दस परसेंट, एक बटे दस, एक बटे दस बढ़ाना है, वन को एक बटे दस बढ़ाओगे तो मल्टीप्लाइंग फैक्टर कितना आएगा ग्यारह बटे दस। आप बोलोगे हाँ जी सर, ये एक साल का मल्टीप्लाइंग फैक्टर होगा मेरे प्यारे भी। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। ए का अमाउंट आठ साल बाद, बी का अमाउंट दस साल बाद बराबर होना चाहिए। आपको करना क्या है, टाइम में गैप लेना है। आठ साल और दस साल के बीच में गैप कितने का है, दो साल का। गैप एक साल का है पावर एक करो, गैप दो साल का है पावर दो करो, गैप तीन साल का है पावर तीन करो, गैप चार साल का है पावर चार करो। या गैप दो साल का है तो पावर दो कर दीजिए। तो ए और बी के बीच जो पैसा है, ए और बी के जो बीच पैसा है वो इस अनुपात में बांटा जाएगा एक सौ इक्कीस बटा सौ। ए और बी के बीच पैसा इस रेशियो में दिया जाना चाहिए। अब आप कहोगे सर ए को हम कौन सा ए का रेशियो कहां आएगा, बी का रेशियो कहां आएगा, ये भी तो डाउट आ सकता है। देखो बच्चों, अमाउंट क्या होता है, अमाउंट जो होता है वो होता है प्रिंसिपल प्लस ब्याज। प्रिंसिपल प्लस ब्याज ये अमाउंट होता है। अमाउंट मुझे सेम रखना है, अमाउंट मुझे सेम रखना है। अब ध्यान से सुनेगा, ए को तो आठ साल ब्याज मिलेगा, बी को ब्याज दस साल मिलेगा, तो जाहिर सी बात है ए को ब्याज कम मिलेगा, ए को ब्याज कम मिलेगा। ए को तो आठ साल बाद, देखो प्रिंसिपल में ब्याज जोड़ेंगे तभी तो अमाउंट आएगा। ए को आठ साल ब्याज मिलेगा, बी को दस साल ब्याज मिलेगा, तो ए को ब्याज कम मिलेगा। तो अगर ए को ब्याज कम मिलेगा तो ए का प्रिंसिपल ज्यादा होना चाहिए, ए को ज्यादा पैसा देना पड़ेगा, बी को ब्याज ज्यादा मिलेगा। देखो बी का ब्याज अगर ज्यादा है तो प्रिंसिपल कम डालो। समझ में आई बात? ये यहां से बहुत सिंपल लॉजिक बनता है कि भाई ए को अगर कम ब्याज मिलेगा, ए को तो आठ साल के लिए ब्याज मिलेगा, बी को दस साल के लिए ब्याज मिलेगा। सुनना भी आपको चीज मजाक लग रही होगी, लेकिन एक बार लॉजिक समझ गए तो हवा में होंगे। तो मेरे प्यारे भाई ए को ब्याज कम है तो ए को प्रिंसिपल ज्यादा दे दीजिए और बी को ब्याज ज्यादा है, बी को प्रिंसिपल कम वाला दीजिए। डायरेक्ट ए से बी का रेशियो आ जाएगा। टोटल कितना पैसा देना है, छियासठ हजार तीन सौ है भाई। रेशियो एक सौ इक्कीस बटे सौ होना चाहिए। तो ए और बी को टोटल कितना पैसा दिया गया, एक सौ इक्कीस और सौ, दो सौ इक्कीस। दो सौ इक्कीस की वैल्यू सवाल में छियासठ हजार तीन सौ रुपए बांटना है ए और बी के बीच, बताओ कितने गुना है। तो आप कहोगे सर दो सौ इक्कीस तिया छह सौ तिरसठ होता है, तीन सौ गुना, तो एक सौ इक्कीस की वैल्यू भी तीन सौ गुना हो जाएगी छत्तीस हजार तीन सौ रुपए, और सौ की वैल्यू भी तीन सौ गुना हो जाएगी तीस हजार रुपए, थर्टी थाउजेंड रुपीज। ये आंसर हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन है? डी ऑप्शन एकदम ठीक है।
मुझे लगता है मेरे भाई ये बात समझे हैं। एक सवाल अब आप मुझे करके बताएं ऐसा ही, कहां मर गया भाई सवाल? ये रहा सवाल नंबर दो। ये सवाल एसएससी जीडी के पेपर में आया था 2023 में। बोला चौरासी चौवन रुपए को, चौरासी चौवन रुपए की धनराशि दो भागों में क्रम से तेरह साल और पंद्रह साल के लिए बारह परसेंट ब्याज की दर पर इन्वेस्ट की जाती है। चौरासी सौ चौवन रुपए इन्वेस्ट किए हमने टोटल दो भाग में, चौरासी चौवन रुपए के दो भाग किए हमने, इन्वेस्ट किया तेरह साल के लिए और पंद्रह साल के लिए बारह परसेंट COMPOUND INTEREST ब्याज की दर से। बोला इन दोनों ही इन्वेस्टमेंट से हमको, दोनों इन्वेस्टमेंट से समान अमाउंट मिलता है, दोनों इन्वेस्टमेंट के बीच डिफरेंस ज्ञात कीजिए। हो गया सवाल, समान अमाउंट फिर से आ गया। अगर ब्याज की दर बारह परसेंट पर एनम है, बारह परसेंट कितना होता है? चार परसेंट एक बटे पच्चीस, बारह परसेंट कितना हो जाएगा? तीन बटे पच्चीस। अगर ब्याज की दर तीन बटे पच्चीस है तो मल्टीप्लाइंग फैक्टर कितना आएगा? वन प्लस तीन बटे पच्चीस, अट्ठाईस बटे पच्चीस। बताओ चौरासी चौवन को किस अनुपात में बांटा जाएगा? तेरह साल और पंद्रह साल के बीच में दो साल का गैप है, पावर दो कर, अट्ठाईस का स्क्वायर सात सौ चौरासी और नीचे मेरे दोस्तों पच्चीस का स्क्वायर आएगा छह सौ पच्चीस, यानी कि सात सौ चौरासी बटे छह सौ पच्चीस के रेशियो में बांटा जाना चाहिए चौरासी सौ चौवन रुपए को। दोनों इन्वेस्टमेंट के बीच डिफरेंस पूछा है, इनके बीच डिफरेंस कितना आएगा भाई? चौदह में से पांच गया नौ और सात में से दो गया पांच और सात में छह गया एक, एक सौ उनसठ। दोनों के बीच डिफरेंस है एक सौ उनसठ यूनिट। एक सौ उनसठ की वैल्यू आपसे पूछी गई है, ठीक है ना। तो ये तो ऑप्शंस मैच कर रहे हैं, काफी ज्यादा सॉल्व करना पड़ेगा। भाई टोटल पैसा कितना बांटा गया है भैया चौरासी सौ चौवन को सात सौ चौरासी छह सौ पच्चीस के रेशियो में टोटल कितना है? चार पांच नौ आठ दो दस की जीरो हासिल एक सात एक आठ छह चौदह टोटल है। जब मैंने इन दोनों को जोड़ा चौदह सौ नौ, चौदह सौ की नौ की वैल्यू सवाल में एट फोर फाइव फोर रुपीज है। कितने गुना? तो आप कहोगे सर सिक्स गुना, छह गुना। तो डिफरेंस की वैल्यू भी छह गुना होनी चाहिए। अभी नौ सौ और नौ छिक्का चौवन, नौ सौ चौवन रुपए, तो नौ सौ चौवन रुपए डिफरेंस आ जाएगा और यही सवाल का आंसर भी बनेगा। पहला ऑप्शन एकदम ठीक है। मुझे लगता है मेरे प्यारे दोस्त इस सवाल को समझ पाए हैं। देखो ये तो बहुत सिंपल लैंग्वेज है, ठीक है, बेसिक से भी आप जल्दी कर लोगे। ये सवाल पेपर में ज्यादा आता है। सीजीएल 2021 प्री का ये वर्ल्ड फेमस क्वेश्चन आपके सामने है।
सुनिएगा मेरे प्यारे भाई, इतने सारे एग्जाम हैं जिसमें सवाल आ रखा है और कई कई बार आ रखा है, ध्यान से सुनिएगा मेरे दोस्तों, घबराना नहीं बिल्कुल भी। जोसेफ ने 15 साल और 16 साल की अपनी दो बेटियों के नाम एक बैंक में कुल बावन हजार पांच सौ रुपए जमा किए। जोसेफ की दो बेटी हैं, एक 15 साल की, एक 16 साल की। दोनों बच्चियों के अकाउंट में टोटल कितना पैसा डाला है? बावन हजार पांच सौ रुपए, ताकि 18 साल की उम्र में उन्हें बराबर रकम मिल जाए। बोल दिया ना भाई, इस हिसाब से उसने पैसा डाला है कि जब दोनों बेटी 18 साल की हों तो दोनों को बराबर अमाउंट मिले। दोनों बेटी जब 18 साल की हो तो दोनों को सेम अमाउंट, सेम मिश्रधन मिले। यदि ब्याज एनुअली कंपाउंड होता है और बैंक 10% ब्याज देता है, चक्रवृद्धि 10% मतलब एक बटे दस, तो जोसेफ ने छोटी बेटी के नाम पर कितना पैसा जमा किया? देखो अगर ब्याज की दर एक बटे दस है तो मल्टीप्लाइंग फैक्टर कितना आएगा? ग्यारह बटे दस आएगा। ये मल्टीप्लाइंग फैक्टर होगा। 10% बढ़ाओगे किसी भी संख्या को तो ग्यारह बटे दस गुना हो जाएगी। देखो छोटी बेटी 15 साल की है, जब वो 18 साल की होगी तो छोटी बेटी के पास 3 साल का समय है। बड़ी बेटी 16 साल की है, बड़ी बेटी जब 18 साल की होगी तो 2 साल का समय, यानी कि छोटी बेटी का 3 साल बाद और बड़ी बेटी का 2 साल बाद, छोटी बेटी का 3 साल बाद, बड़ी बेटी का 2 साल बाद अमाउंट बराबर होना चाहिए। 3 साल और 2 साल के बीच में गैप कितने का है? 1 साल का गैप है, तो इसकी भी पावर क्या हो जाएगा? 1 हो जाएगा मेरे प्यारे भाई। बोलो बात क्लियर है? आप बोलोगे हाँ जी सर बात क्लियर है। आप सीधा भी ये भी ना करके सीधा डायरेक्ट देख सकते थे कि भाई छोटी बेटी 15 साल की, बड़ी बेटी 16 साल की, गैप कितने का है? 1 का, तो पावर सीधा आपको 1 करनी है। इसी रेशो में पैसा बांटा जाएगा, लेकिन देखना ये छोटी को कितना मिलेगा, बड़ी को कितना मिलेगा। देखो छोटी बेटी के पास समय ज्यादा है, छोटी बेटी को समय ज्यादा है, छोटी है ना उसके पास ज्यादा समय ब्याज उठाने का। अगर छोटी बेटी ब्याज ज्यादा उठा लेगी तो छोटी बेटी को पैसा कम दो, बैंक में पैसा कम डालो, ब्याज ज्यादा ले लेगी। बड़ी बेटी के पास समय कम है, समय कम है, बड़ी है ना वो, तो उसको ब्याज कम मिलेगा। अगर बड़ी बेटी को ब्याज कम मिलेगा तो मूलधन ज्यादा दे दो, तो पैसा इस अनुपात में बांटा जाएगा। ये हो गया। तो बावन हजार पांच सौ रुपए टोटल है। बोला है छोटी बेटी के खाते में कितना दिया, तो छोटी बेटी के खाते में दिया है बेटा 10 unit out of total. Total कितना है? 10 और 11 21, 21 से चला जाएगा, 21 दूनी बयालीस, दस इक्कीस पंजे एक सौ पांच, पच्चीस सौ का 10 गुना पच्चीस हजार रुपए छोटी बेटी के अकाउंट में डालेगा। सी ऑप्शन आंसर है, सभी बच्चे समझ पाए। एक सवाल हम यहां पर और लेंगे मेरे दोस्तों, ऐसा ही सवाल नंबर 4 ये बनाए।
एक आदमी अपने दो बेटे जिनकी उम्र 12 साल और 16 साल है, उनके बैंक खातों में एक लाख चौंतीस हजार चार सौ सत्तर की धनराशि इस प्रकार निवेशित करता है कि 20% COMPOUND INTEREST की दर पर पुत्रों की, पुत्रों की 21 साल की उम्र होने पर समान अमाउंट प्राप्त हो। छोटे बेटे का भाग ज्ञात करें। बढ़िया सवाल। एक आदमी के दो बेटे हैं, एक 12 साल का, एक 16 साल का। उनके बैंक खातों में टोटल एक लाख चौंतीस हजार चार सौ सत्तर रुपए इस प्रकार से जमा करा कि जब दोनों बेटे 21 साल के होंगे, छोटा भी बड़ा भी, जब दोनों इक्कीस इक्कीस साल के होंगे उनको सेम अमाउंट मिले, सेम अमाउंट। ब्याज की दर है 20%। ब्याज की दर कितनी है? 20%, यानी कि एक बटे पांच ब्याज की दर है। तो बताओ छोटे बच्चे का हिस्सा क्या होगा? अगर ब्याज की दर एक बटे पांच है तो मल्टीप्लाइंग फैक्टर कितना रहेगा? छह बटे पांच। हर चीज वन होती है, वन को बीस परसेंट बढ़ाओगे तो कितना हो जाएगी? खुद का छह बटे पांच गुना हो जाएगी। बारह साल और सोलह साल के बीच में चार साल का गैप है, तो छह बटे पांच की भी पावर कितनी कर देंगे? चार कर देंगे। छह की पावर चार हो गया बारह सौ छियानवे और पांच की पावर चार हो गया मेरे दोस्तों यहां से छह सौ पच्चीस, यानी कि इस रेशियो में पैसा बांटा जाएगा। अब छोटे को कितना मिलेगा, बड़े को कितना मिलेगा? देखो बेटा, छोटे बेटे के पास समय ज्यादा है, छोटा है ना, छुटका है, बारह साल से इक्कीस साल का होगा, समय ज्यादा है, तो छोटे बेटे को ब्याज ज्यादा मिल जाएगा। छोटे बेटे को ब्याज ज्यादा मिल जाएगा तो मूलधन कम दो, है ना, छोटे बेटे को मूलधन कम दो, यानी कि छोटे बच्चे को कितना मिलना चाहिए? छह सौ पच्चीस यूनिट। बड़े बेटे को मिलना चाहिए बारह सौ छियानवे यूनिट। मुझे रेशियो पता है तो मैं कुछ भी निकाल सकता हूं भाई। यहां पे एक लाख चौंतीस हजार चार सौ सत्तर रुपए टोटल जो है वो बांटा जाना है। छोटे बच्चे को मिलेगा मेरे दोस्तों छह सौ पच्चीस unit. Out of total, total कितना होगा मेरे प्यारे भी, जब मैं इन दोनों को जोड़ूँगा, बारह सौ छियानवे छह सौ पच्चीस जोड़ूँगा तो बारह सौ छियानवे में पहले आप छह सौ जोड़ो, अट्ठारह सौ छियानवे, अठारह सौ छियानवे में जब आप पच्चीस जोड़ोगे तो उन्नीस सौ इक्कीस आ जाएगा, वन नाइन टू वन ये आ जाएगा ना। बारह सौ और छह सौ अट्ठारह सौ छियानवे चार सौ और इक्कीस, उन्नीस सौ इक्कीस ये आ जाएगा। छह सौ पच्चीस ऊपर है, यानी कि आंसर छह सौ पच्चीस से कटने वाला होगा। छह सौ पच्चीस से कटने वाला नंबर यानी कि एक सौ पच्चीस से भी कटेगा। एक सौ पच्चीस से मेरे दोस्तों देखो ये ऑप्शन नहीं कटता, लास्ट के तीन अंक कटने चाहिए, लास्ट के तीन अंक कटने चाहिए।
देखो 625 से 2250 कटता है क्या? नहीं, ये भी नहीं कटता। तो 625, देखो 625 का नियम ये है, कोई संख्या 625 से तभी कटेगी जब उस संख्या के लास्ट चार अंक 625 से कटते हो। पांच के लिए लास्ट का अंक पांच से कटना चाहिए, पच्चीस के लिए लास्ट के दो अंक, 125 के लिए लास्ट के तीन अंक 125 से कटने चाहिए, 625 के लिए लास्ट के चार अंक 625 से कटने चाहिए। ये अकेला ऑप्शन है 3750, 625 का मेरे दोस्तों छह गुना है। ये अकेला ऑप्शन 625 से कट रहा है, ये उत्तर हो जाएगा मेरे दोस्तों ए। मुझे लगता है आपने मेरी बात बड़ी गहराई और बड़े प्रेम भाव से समझी है, ठीक है। नेक्स्ट और अगला सवाल आएगा, ये सवाल है एसएससी एमटीएस 2022 के पेपर का, बिल्कुल ऐसा ही सवाल है, बस डाटा चेंज है। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस सवाल को सॉल्व करो और इस सवाल को सॉल्व करके मुझे इस क्वेश्चन का कमेंट में सही आंसर बताओ। अगर आपने मुझे इस सवाल का कमेंट में सही आंसर करके बताया तो, तो क्या हो, तो आपको दो, दो अच्छी लड़कियों के मैसेज आए, ठीक है ना, आप उनको ब्लॉक कर देना, ये मेरी सलाह है। समझ में आई बात? आप बोलोगे हाँ जी सर करेंगे जल्दी से सॉल्व। सही आंसर बताना और आंसर अप्रोक्स में है। हम्म, तो ये था बच्चों टाइप एक, छोटा सा टाइप था, कोई मुश्किल नहीं था, मैंने समझा दिया आपको। लास्ट में मैं आपको एक बात बता के चलता हूं कि भाई जैसे हमारा चैनल है Maths Concept King, वैसे बुक्स की भी एक सीरीज है कॉन्सेप्ट किंग के ही नाम से। अलग अलग एग्जाम की CGL, CPO, CHSL, MTS selection post, आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पूछे गए हैं टीसीएस ने, है ना, उनको मैंने कंपाइल किया है। सारी बुक्स जो हैं बाइलिंगुअल है, हिंदी इंग्लिश में, चैप्टर वाइज है, पतली पतली किताबें। आप इन बुक्स को ऑनलाइन ऑर्डर कर लीजिए और इन बुक से अपने एग्जाम्स की प्रैक्टिस करिए। ठीक है मेरे प्यारे भाई, तो आज की क्लास को हम इतना ही छोड़ते हैं। अगर आपको समझ में आया, पसंद आया है तो इस वीडियो के नीचे कमेंट जरूर छोड़ के जाएं। आप डेली रेगुलर ऐसी वीडियोस चाहते हैं तो इस चैनल को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद ये वीडियो देखकर पढ़ने के लिए।